हाय आई बिलीव कि आपने पिछले कुछ दिनों में Kadiya Dhro का नाम ज़रूर सुना होगा। आजकल ये वायरल जो हुआ है व्हाट्सएप, फेसबुक, इंस्टाग्राम सब जगह पे इसका चर्चा है। इसको New York Times में जगह जो मिली है। पर एक्चुअल में काफ़ी मिस इन्फॉर्मेशन भी स्प्रेड हुई है। तो मैंने सोचा कि थोड़ा लोगों को आइडिया और देते हैं कि ये Kadiya Dhro है कहाँ, है क्या और ये New York Times तक कैसे पहुँचा। तो क्या आप तैयार हैं Kadiya Dhro के लिए? चलिए ले चलते हैं आपको। मैं खुद kutch से बिलोंग करता हूँ, bhuj से, और जुलाई में bhuj से करीब 20 किलोमीटर दूर एक कोड़की गांव है, तो मैं उसके आसपास के विलेजेस में घूम रहा था। मेरा शौक़ है जाना, विलेजेस में घूमना, लोगों से बातें करना, लोकल इन्फॉर्मेशन, कल्चर, कुजीन के बारे में जानना। तो वहाँ के जो विलेजर्स थे उन्होंने मुझसे कहा कि आपको जब इस चीज़ में इंटरेस्ट है तो आप जाके कोतरें देखें। कोतरें जो हैं या कोतरो, वो एक कच्छी शब्द है उन स्ट्रक्चर्स के लिए जो विंड और पानी से बनते हैं, जो वेदरिंग बोलते हैं हम। तो हज़ारों करोड़ों सालों की वेदरिंग की वजह से जो स्ट्रक्चर्स फॉर्म होते हैं उनको कोतरों बोलते हैं लोकल कच्छी भाषा में। पर दिक्कत ये थी कि कोई एग्जैक्ट लोकेशन नहीं बता पा रहा था। तीन चार कॉमन विलेजेस के नाम फ्लोट हो रहे थे, पर उन तीन चार विलेजेस के बीच में भी अंतर कुछ फोर्टी किलोमीटर्स का था। तो थोड़ा बहुत अंदाज़ा लगाकर फाइनली एक दिन मेरे पापा, मेरे दो अंकल्स और मैंने डिसाइड किया कि चलो आज तो कूच की जाए, आज कोशिश करते हैं इन कोतरों को ढूंढने की। तो बस ऐसे ही हम निकल पड़े और करीब करीब आप मानेंगे नहीं, दो घंटे हम घूमे ऐसे रास्तों पे जो मैप्स पे भी एग्जिस्ट नहीं करते, जिनका कोई नामो निशान नहीं है, ना इंटरनेट के मैप्स पे ना पेपर मैप्स पे। घूमे या गुम गए ये भी पता नहीं चल रहा था, क्योंकि अंदर तो ना इंसान ना इंसान की जात, बस भटके जा रहे हैं भटके जा रहे हैं, कभी इस रास्ते कभी उस रास्ते। फिर एक दो लोगों की हेल्प से, वैसे तो एक अंकल ने आखिरी में हमको हेल्प की, एक अंकल की हेल्प से हम किसी के खेत से होकर इन कोतरों तक पहुँचे। उस दिन ट्रैवलर्स अक्सर जो कहते हैं वो बात मुझे याद आई। जो हार्डकोर ट्रैवलर्स होते हैं वो कहते हैं कि अगर तुम ट्रैवलिंग को खून पसीना दोगे तभी ट्रैवल गॉड्स खुश होंगे। उस दिन तो सारे ट्रैवल गॉड्स मेहरबान हो गए। इतनी अद्भुत जगह मिली और कोई नहीं वहाँ, केवल एक शेपर्ड और उसका हर्ड। खुशी के आंसू बह रहे थे कि 2020 जैसे साल में भी इतनी अच्छी जगह मिल सकती है।
क्या बताऊँ मैं आपको उस जगह के बारे में, मतलब चारों तरफ रंग ही रंग बिखरा हुआ था, कहीं रेड, कहीं ऑरेंज, कहीं सैफरन। ऐसा लग रहा था कि ये नेचर का कैनवस है और उन्होंने उसने पूरी शिद्दत से पेंटिंग की है। और वहीं एक छोटा सा झरना बह रहा था, तो मैं जाके झरने के बगल में बैठा और मैंने एक बड़ी और चीज़ नोटिस की कि जो छोटी-छोटी मछलियाँ थी वो अगेंस्ट करंट स्विम करने की कोशिश कर रही थी। स्विम भी नहीं, वो दे वर फ्लाइंग, वो उड़ने की कोशिश कर रही थी to climb up the waterfall. और तब ये देख के मुझे एहसास हुआ कि यही तो 2020 है, कि एक वायरस का करंट है जो पूरी दुनिया में फैला हुआ है, जो हमें बहाए ले जा रहा है, हमें पता भी नहीं ये हमें कहाँ ले जाएगा, ये कहाँ रुकेगा, फिर भी हम इसके अगेंस्ट लड़ रहे हैं, दौड़ रहे हैं और उड़ने की कोशिश कर रहे हैं कि किसी भी तरह हम इससे पार लग जाएं। तो काफ़ी काफ़ी इमोशनल मोमेंट था वो, और जगह काफ़ी पोएटिक है, काफ़ी रोमांटिक है। मैंने काफ़ी जगहें देखी हैं दुनिया में, मैं five wonders of the world जाके आया हूँ, लेकिन कुछ कुछ जगहें ऐसी होती है कि it's not just about their scenic beauty, पर वहाँ पे जो एनर्जी, जो वाइब्रेशंस होते हैं वो ही बिल्कुल अलग होते हैं। तो ये उनमें से एक ऐसी जगह है। आप जाइए यहाँ, आप फोटोग्राफी करिए, सेल्फी खींचिए, पर सबसे ज़्यादा मैं ये कहूँगा कि उस जगह की एनर्जी के साथ आप टैप इन करिए, वो इस जगह की खासियत है। अब मैं आपको बताता हूँ कि ये जगह New York Times तक कैसे पहुँची। तो अक्टूबर का महीना था और मैं एक ऐसे ही रैंडम आर्टिकल पढ़ रहा था New York Times पे, और तभी उसके नीचे मुझे एक लिंक दिखी कि the entries for the best places to visit in 2021 are now open. If you know a unique place, a hidden gem, then submit your entry. Normally मैं ऐसी कॉम्पिटिशन्स में पार्टिसिपेट नहीं करता, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि ये सब जगहें रिवील हों, लोगों तक पहुँचे, इसकी जो वर्जिनिटी है, जो प्रिस्टिनिटी है, वो चली जाए। उस दिन पता नहीं क्यों अचानक वो मैंने पढ़ा और इतनी सारी जगहें हैं मेरे दिमाग में, इतने सारे जगहों पे मैं घूमा हूँ, इतने कंट्रीज़, इतने स्टेट्स, पर समहाउ इंस्टेंटली Kadiya Dhro मेरे दिमाग में आया। तो मैंने एंट्री भरी। एंट्री आसान नहीं थी। तो ये एक सबसे बड़ी मिस इन्फॉर्मेशन है जो अभी सोशल मीडिया पे घूम रही है, यहाँ तक कि जो न्यूज़पेपर्स में भी घूम रही है। It wasn't a photography competition. ये कोई फोटोग्राफी कंपटीशन नहीं था, ये लोगों को समझने की ज़रूरत है।
ये कंपटीशन था यूनिक प्लेसेस कंपटीशन, कि जो यूनिक प्लेसेस हैं दुनिया की, जो अद्भुत जगहें हैं, उसका ये कंपटीशन था। और उसमें New York Times के पास 2000 एंट्रीज आई थी और पूरी दुनिया से, ठीक है। इसमें से Kadiya Dhro को थर्ड नंबर मिला और इसका जो फॉर्म था वो भी कोई आसान फॉर्म नहीं था, काफ़ी मुश्किल था, काफ़ी सारा उसमें लिखना था कि क्यों मुझे लगता है कि Kadiya Dhro यूनिक है, क्या ऐसी कोई और जगह है दुनिया में जो मैंने देखी हो, Kadiya Dhro का कोविड और 2020 से क्या रिलेशन है, और भी कई सारे ऐसे ही क्वेश्चंस थे जिनका मुझे आंसर देना था, प्लस फ़ोटो सबमिट करने थे। तो ये सब कुछ करने के बाद एक महीने बाद मुझे एम एमिली पामर का, जो New York Times की राइटर और जर्नलिस्ट हैं, उनका मुझे ईमेल आया और उसके बाद उन्होंने मेरा डेढ़ घंटे का वीडियो इंटरव्यू लिया जूम पे। तो उन्होंने मुझे सारे क्वेश्चंस काफ़ी डिटेल में पूछे कि घर से निकला तब से लेकर वहाँ पहुँचने तक पूरी जर्नी उन्होंने मेरे साथ की इंटरव्यू में। वहाँ पहुँच के मेरी फीलिंग्स क्या थी, साउंड क्या था, क्या देख रहा था, क्या स्मेल आ रही थी मुझे, सब कुछ उन्होंने डिटेल में पूछा। और उसके एक महीने बाद उन्होंने मुझे वापस ईमेल किया। तब उन्होंने मुझे बताया कि Kadiya Dhro सिलेक्ट हो गया है। अगर सही सही बताऊं, मैं अब तक 32 कंट्रीज़ और 22 स्टेट्स घूम चुका हूँ। मैं पिछले साढ़े पाँच साल से ऑलमोस्ट नॉन स्टॉप घूम रहा हूँ। पर मेरी कोई भी और एंट्री अगर सिलेक्ट हुई होती तो मुझे उतनी खुशी या उतना गर्व महसूस नहीं होता जितना Kadiya Dhro के सिलेक्ट होने पे हुआ। उसकी ये वजह है कि ये मेरे अपने kutch की जगह है, ये मेरे घर से 30 किलोमीटर दूर है। तो इस वजह से मुझे काफ़ी गर्व महसूस होता है कि मैं अपने डिस्ट्रिक्ट को वर्ल्ड मैप पे ले आया। मेरा ये मानना है कि हर इंसान का अपनी जन्मभूमि, अपनी मातृभूमि पे एक कर्ज़ होता है। हमारी जन्मभूमि, हमारी मातृभूमि हमें सांस लेने के लिए खुली हवा देती है, पीने के लिए साफ़ पानी देती है और हम एक पेड़ की तरह फूलें फलें इसके लिए मजबूत जड़ें देती हैं। और मुझे लगता है कि आज मैंने थोड़ा सा ये कर्ज़ कम कर दिया। अभी काफ़ी करना बाकी है, लेकिन ये तो सिर्फ एक शुरुआत है। तो और लोगों से एक और अपील है मेरी कि प्लीज़ अगर आप Kadiya Dhro जाएं तो बहुत ध्यान रखिए, प्लास्टिक मत लेके जाइए। Forget about bringing your trash back, plastic लेके ही मत जाइए।
ये बहुत ही फ्रेजाइल जगह है। आप कहाँ पैर रख रहे हैं, कहाँ बैठ रहे हैं, उस पर भी ध्यान दीजिए, क्योंकि ये जो सेम मल्टी लेयर्ड आप रॉक्स देख रहे हैं, इस पर अगर आप सेल्फी लेने के लिए बैठे तो वो नहीं रहेंगे। और फलाना लव्स फलाना, रोमियो लव्स जूलियट वाला तो कांड बिल्कुल मत करिए। यही वजह है कि मैं जो मैंने और जगहें ढूंढी हैं दुनिया में, या जो मुझे मिली है रादर देन ढूंढी है, वो मैं रिवील नहीं करता, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि लोग वहाँ जाकर उसका रायता फैलाए वहाँ जाके। तो मेरी यही अपील है, आप जाइए, आपको और जगहों की जानकारी चाहिए आप मुझे बताइए, मैं आपको गाइड करूँगा, लेकिन प्लीज़ कचरा मत करिए और वहाँ पे जो है उसको वैसे का वैसा रहना रहने दीजिए।